असलाम लेकूं वीवर्स कैसे आप लोग उम्मीर करती हूं सब अच्छे से होंगे खैरियस से होंगे आज मैं आप लोगों के लिए एक टर्किश डिश लेकर आई हूं इसे एक कपमा बोलते हैं यह सिंपल बॉयल एक से बनता है और बहुत ही जल्दी बनता है और इसमें मसाल की जरूरत पड़ी किए लाई रह्मानी रहीं टर्किश एक कपमा बना ले के लिए मैंने यह तीन हाट वाइल एग लिए एक को में बहुत अच्छे से वाइल करना है विल्कुल भी कच्छा पन ना रह जाए और इसे मैं इस तरीके से बेज से टू पार्ट में डिवाइट कर दूँगी इस तरह से मैंने तीन एक का यूज किया है आपको जितने भी एक लेने हो आप लोग ले सकते हैं मैंने इंडक्शन पर एक कड़ाई रग दी है और इसमें जो मसाले मैं लूँगी वह बिल्कुल सिंपल है बस तीन चीज़ों का इ ये वन टीज़ोन पैपरिका है फजीक्त की एक रहरे चिली पॉडर मैं ने कुधिने का पॉडर लिए जो भी कुधिना मैंने तो ये लिए करक। योज बाजार का यूज कर लिए मैंने घर पर किदिने को ड्राई गया बार्वका और ये है इसमें 1.5 टीस्पून ये मैंने बटर लिया है बटर को मैं इसमें ढाल दूँगी बटर हमारा मेल्ट हो जाए बहुत देर तक हमें से नहीं पकाना है इसको जलने नहीं देना है बटर हमारा मेल्ट हो गया है अब मैं इसमें ये सारे मसाले डाल दूँगी अब बस 25 हम इसे पकाते हैं कि यहां पर मैं दो से तीन चुटकी नमक डाल दूंगी नमक का जादा इस्तिमाल मुझे नहीं करना है क्योंकि बटर में यह बन रहा है बटर और अर्रेडी सॉल्टेड होता है अब हम क्या करेंगे इसमें यह सारे एग डाल देते हैं पहले हम इस तरह से रखते हैं इसको ऐसे 20-25 सेकंड हमें इस इस पकाना होगा फिर हम इसे टर्न कर देंगे अब मैं इसे टर्न कर देती हूं एक फोक से जैसे भी आपको इजी लगे इसको इस तरीके से टर्न कर देना है यह देखिए बस 20-25 सेकंड हमें इस साइड से भी पकाना है फिर हम स्लेम को अपने बंद कर देंगे काफी सिंबल और इजी रेसिपी और टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है आप लोग इसे एक बड़ जरूर ट्राइ करिएगा यह ब्रेकफस्ट के लिए बहुत अच्छा ओप्शन होता है जल्दी से बनका तयार हो जाती है अब हम इसके फ्लेम को आफ कर देते हैं और यह हमारा एक कपमा रेडी हो चुका है आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राइ करिएगा और बताइएगा मुझे कमेंट में कि यह आप लोगों को कैसी लगी अब मैं चलती हूं नेक्स्ट रेसिपी लेकर फिर आऊंगी तब तक अपना खयाल रखें दुआओं में याद र